नमस्कार दोस्तों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। हमारे जीवन में सूचनाओं का बहुत महत्व होता है। सूचनाएँ हम ही से जन्म लेती हैं और हम ही को बदलती रहती हैं। इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है कि सूचनाओं पर हमारा नियंत्रण हो। लेकिन आज की digital होती दुनिया में सूचनाओं पर हमारा नियंत्रण खोते जा रहा है। इसी विषय पर लेकर के वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में WTO के कुछ सदस्यों ने ई कॉमर्स पर और वहाँ से उत्पन्न होने वाली सूचनाओं को किस तरीके से नियंत्रित किया जाए, इसी विषय को लेकर के हम न्यूज़ क्लिक के चीफ एडिटर प्रबीर पुरकायस्था से बात करते हैं, जो फ्री सॉफ्टवेयर मूवमेंट के प्रेसिडेंट भी हैं। पहला सवाल यही बनता है कि WTO का मुद्दा, ई कॉमर्स का मुद्दा जाकर के वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जैसे बैठकों में क्यों उठा?
ये एक बहुत बड़ा अहम सवाल है। कुछ हद तक ये है कि इस क्रिकेट की एक बहुत बड़ी सूचना फुटबॉल की जो बॉडी है उस पर उससे वहाँ पर दी जा रही है। तो ये सूचना वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसको हम क्लब ऑफ रिच कह सकते हैं, दुनिया के सबसे बड़े बड़े कंपनियों के मालिक वहाँ जाते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर्स वहाँ जाते हैं। ये कोई वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, कोई वर्ल्ड फोरम इस तरह से है नहीं जहाँ के देश रिप्रेजेंटेड होते हैं या देशों को को वहाँ पर लोग कमिट करते हैं। ये तो एक पब्लिक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर भाषण दी जाती है और अमीर कंट्रीज, अमीर कंपनियों के मालिक वहाँ बैठ के अपना निजी बातचीत करते हैं। ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के महत्व रहा है। तो इसीलिए इसके खिलाफ वर्ल्ड सोशल फोरम का भी रचना हुई थी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कंपनियों की और गरीब देशों की नहीं, कंपनियों की और धनी मुल्कों की है और गरीब लोगों की सोशल फोरम वो एक प्लेटफॉर्म बने, ये हमारी ख्वाहिश थी। पर world economic forum club of rich बन के रह गया है। तो यहाँ पर कॉमर्स, जो ई कॉमर्स के नाम पे पेश किया जा रहा है, ये ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसका उत्पत्ति इसी से हुई थी कि यहाँ पर ट्रेड की बातचीत होगी। तो ई कॉमर्स जो कि एक एक अलग तरीका है वही ट्रेड करने की, तो ट्रेड की पद्धति अगर बदल जाती है तो उसके लिए एक अलग डिस्कशन क्यों करना है, ये कभी समझ में नहीं आया। और इसीलिए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में हिंदुस्तान और दूसरे मुल्कों ने भी इसका विरोध किया था। अब ये धनी मुल्कों की जो प्लेटफॉर्म है कह सकते हैं, कंपनियों की प्लेटफॉर्म, बिलियनियर्स और ट्रिलियनियर्स बनने जा रहे हैं लोगों की प्लेटफॉर्म से। ई कॉमर्स अगर अनाउंस होता है तो सूचना वहाँ से दी जाती है, तो साफ है किसके स्वार्थ में वो की जा रही है।
तो इस वक्त आपने जो कहा digital दुनिया की बात कह आपने कहा कि करीब बड़े बड़े अगर दुनिया की दस कंपनी देखें उसमें ये तो सब दस ये तो नौ वो digital मोनोपोलीज है।
हम्म हम्म हम्म
वो एक दो इधर उधर होते रहते हैं।
हम्म हम्म
पर अभी जो है सबसे पावरफुल कंपनी दुनिया में digital प्लेटफॉर्म्स ही है। चाहे वो गूगल हो चाहे फेसबुक हो चाहे अमेज़ॉन हो जो कि अब जानते हैं ई कॉमर्स से जिनकी उत्पत्ति हुई है और चीन की भी एक दो कंपनियाँ हैं जो इस दस में शामिल है।
हम्म हम्म
तो देखने की विषय है कि इसमें जो कम जो मुल्क इसमें शामिल है उसमें चीन भी है।
हम्म हम्म
चीन को हम समझते थे वहाँ क्यों जाएगा तो चीन का स्वार्थ भी इसमें जुड़ा हुआ है कि अगर इस दुनिया को बांटा जाता है तो उसमें चीन क्योंकि उनके कंपनियों भी है तो उसको भी वहाँ रहना वो समझते ज़रूरी है।
अलग हम्म हम्म
जबकि करीब करीब उसमें दस कंपनियों में आठ कंपनी अमेरिका के है। यूरोप की भी कोई कंपनी नहीं है, जापान की भी कोई कंपनी नहीं है, सिर्फ़ अमेरिका और चीन की कंपनियाँ हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो इसीलिए अमेरिका का स्वार्थ तो समझ में आता है।
हम्म
चीन का एक डिफेंसिव सवाल उस पर ज़रूर जुड़ा हुआ है इस नेगोशिएशंस में। और यूरोपियन यूनियन इस वक्त अमेरिका के ट्रेड नेगोशिएशन से अमेरिका के पिछलग्गू है। अगर देखें क्या हो क्या रहा है ई कॉमर्स एक पद्धति है ट्रेड करने का, उससे ट्रेड बदलता नहीं है, ना कि ट्रेड के रूल्स बदलनी चाहिए।
हम्म हम्म
तो इनकी डिमांड्स क्या है?
हाँ।
इनकी डिमांड है कि digital गुड्स जो है उस पर कस्टम्स ड्यूटी नहीं लगाया जाए और data लोकलाइजेशन नहीं किया जाए और जो है सोर्स कोड को कभी डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, सिक्योरिटी मुताबिक है, सिक्योरिटी के लिए भी।
हम्म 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 हाँ।
तो ये तीन मुख्य चीज़ वो रखना चाहते इस डिस्कशंस के तहत, वो जो दुनिया पर थोपना चाहते।
हाँ, इसी बात को कि जो वो तीन मुख्य चीजें हैं कि digital गुड्स पे ड्यूटी या कस्टम ड्यूटी ना लगाया जाए, उनका फ्री ट्रांसमिशन हो और data लोकलाइजेशन जैसे शब्द जो हैं, ये बहुत आसान बातों में जिसको हम कैसे समझ पाएँ हमारी साधारण जनता। जैसे जब भी हम डाटा लोकलाइजेशन जैसी बातें सुनते हैं तो लगता है कि कहीं से हमको कंटेनर में data उठा करके किसी दूसरे देश में ले जाके रख देना है। तो ये बातें कैसे महत्वपूर्ण है राष्ट्रीय सुरक्षा की दृष्टि से और भारत का उस पर दृष्टिकोण क्या है?
इसमें दो चीज़ है, एक तो है digital गुड्स है क्या, पहली चीज़ इस चीज़ को हम समझे कि किताब हो, चाहे गाने हैं, चाहे फिल्म हो, ये हर चीज़ इस वक्त आपका digital गुड्स में बदल रही है।
हम्म
तो ये सब चीज़ों के लिए अगर उस पर कोई कस्टम्स ड्यूटी नहीं लगेगी, इसका मतलब है जो उत्पादन करके और कहीं भेज रहा है तो उसको उसका ऊपर टैक्स उस देश नहीं लगा पाएगा जहाँ लोग उसको खरीद रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जो खरीदारों की पैसा जो है पूरी तरह से उन जगहों पर जाए जाएगी जहाँ पर ये प्लेटफॉर्म जिस प्लेटफॉर्म के ज़रिए ये किताबें फिल्म्स म्यूज़िक आ रही है।
हम्म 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 प्रोड्यूस हाँ।
और ये ये ज़्यादातर प्लेटफॉर्म्स अमेरिकन प्लेटफॉर्म्स है इस वक्त।
हम्म हम्म।
तो ये तो एक चीज़ है। तो होगा क्या? टैक्स हमारे पैसे की ऊपर टैक्स सिर्फ़ इनकम टैक्स अमेरिका में दी जाएगी अगर वहाँ देते हैं तो।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और हमारे सरकार की टैक्स कस्टम्स ड्यूटी जिसके आधार पे हम अपना कस्टम्स और एक्साइज ड्यूटी पे ही तो देश की टैक्सेशन चलती है जिसके ज़रिए सरकार अपना राष्ट्र का खर्चा करता है पुलिस हो मिलिट्री हो और जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो सब टैक्स से ही आता है।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म।
तो एक कस्टम्स ड्यूटी एक बहुत बड़ा हिस्सा उस टैक्स का नहीं होगा नहीं ले इस सर, हमारी सरकारों को नहीं मिलेगा और वो उन कंपनियों को पा के पास जाएगी और उन पर इनकम टैक्स ज़रूर वहाँ पर लगा सकती है अमेरिकन सरकार जो उसको ताकि वहाँ के टैक्स वहाँ इन कंपनियाँ अमेरिका को टैक्स दे और यहाँ पर कोई टैक्स न दे।
हम्म हम्म। नहीं मिलेगा। हम्म। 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 ना दे हम्म।
तो एक टैक्सेशन की एक बात इसमें साफ़ आती है।
हम्म। हम्म हम्म।
वही कहना मेक अमेरिका ग्रेट अगेन इसमें हमारा पैसे से अमेरिका ग्रेट हो जाएगा यही एक कोशिश इसमें है।
हाँ ग्रेट हो जाएगा हाँ। हाँ हाँ हाँ।
दूसरी बात जो है इसमें जो आप data लोकलाइजेशन की बात कर रहे थे कि आज के तारीख पे data की अहमियत बहुत है क्योंकि गूगल हो चाहे फेसबुक हो वो हमारे चारों ओर जिस तरह से जाल बिछाए हुए हैं तो जितने एडवर्टीजमेंट्स होता है वो इसीलिए हमारे पास आती है क्योंकि वो बहुत अच्छी तरह जानते हैं हम क्या खोज रहे हैं हम क्या पढ़ रहे हैं और हमारे मित्र लोग कौन सा चीज़ खरीद रहे हैं ताकि वही चीज़ हम भी शायद खरीद लें।
data लोकलाइजेशन। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो ये जो चीज़ है तभी हो सकती है जब वो हमको बहुत अच्छी तरह जानेंगे और हमको जानना मतलब है एक, एक व्यक्ति को समझना जानना नहीं है पर हमारे जो सामाजिक संपर्क है उसको भी जानना और यही जो सोशल रिलेशनशिप्स हैं इसकी data अगर किसी कंपनी के पास हो तो एक बहुत बड़ा संपदा है।
जानते हैं। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसको कुछ लोग इसको आज इक्कीसवीं सदी की तेल के रूप में मानते हैं data is the new oil ये कहते हैं पर इसका कोई दो राय नहीं है कि data एक बहुत बड़ी इकोनॉमिक रिसोर्स है।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म।
तो इस रिसोर्स पे कौन कब्जा करेगा ये लड़ाई है।
हम्म
तो ये data लोकलाइजेशन न करने की डिमांड ये है इससे ये भी जुड़ा हुआ है कि अगर कोई भी वजह से हमारी सरकार चाहती है टैक्स लोग फांकी दे रहे हैं क्या क्या इस पे क्रिमिनल एक्टिविटी हो रही क्या इन सब चीज़ों को भी ये दूसरे देश की सरकार नहीं कर पाएगी और इस पे पूरी नियंत्रण और इसके बारे में जो कहते हैं
हम्म।
छानबीन करना, उसका संपर्कों निकालना, उससे जासूसी करना, सब कुछ उन देशों के पास होगा जहाँ data जा रही है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
इस पे खतरा भी है कि हमारे सरकार से भी हमें भी खतरा है।
हम्म हम्म। हमें भी खतरा है।
तो इसीलिए ये data लोकलाइजेशन के पीछे एक भी ये भी इशू है कि हम पर निगरानी करी जाएगी क्या।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और इसीलिए आधार का विरोध इतना हुआ था कि आधार के ज़रिए यहाँ के जितना data है उसको जुड़ा जा सकता है और वही ताकत जो अमेज़ॉन या गूगल या फेसबुक के पास है, वही शायद हिंदुस्तान की बड़े कंपनियाँ आधार को इस्तेमाल करके कर सकते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
ये भी एक आधार के पीछे एक संघर्ष का कारण था कि data लोकलाइजेशन सिर्फ जो डिमांड करते हैं किस मकसद से करते हैं वो भी देखना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
मुकेश अंबानी जब data लोकलाइजेशन की बात कहते हैं वही कह रहे हैं कि राष्ट्र उनके लिए data संग्रह करके हिंदुस्तान की बड़े पूंजीपतियों को सुपुर्द कर दे और आधार इकोसिस्टम जो बन रहा है कुछ हद तक यही दृष्टिकोण से बनाया जा रहा है कि हिंदुस्तान के पूंजी अगर विदेशी पूंजी से कम्पीट करना चाहते तो हमारे पैसे से एक पूरा इकोसिस्टम बनाया जाए ताकि हमारे data लेके यहाँ की बड़े पूंजीपतियों की भी दी जा सकती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
मैं समझता हूँ कि ये समझ कि इस पे दो, दो दोहरी तलवार है।
हम्म हम्म हम्म
एक तो है कि हमारा data इस तरह से अगर दिया जाएगा तो हमारा जो जो कुछ हम करना चाहते हैं वो सरकार के पास भी पहुंचेगा।
पहुँच रहा है।
इसलिए एक privacy पर जितने सवाल थे वो सवाल यहाँ पर आता है कि हमारे ऊपर सरकार ऐसी इसी तरह निगरानी रख पाएगी, हमारा मित्र कौन है, हमारे लोग क्या कर रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो एक टैसिट सर्वेलेंस स्टेट हम क्रिएट करेंगे। तो इसके साथ साथ भारत सरकार data लोकलाइजेशन के तहत यह भी कह सकती है हर बहुराज्य निगम जो है, मल्टीनेशनल जो है, उनकी data भी सरकार को दिया जाए ताकि इस तरह के सर्वेलेंस वो ज़्यादा अच्छी तरह कर पाए।
हम्म।
तो privacy के प्रोटेक्शन क्या होगा इस सर्वेलेंस स्टेट के खिलाफ, ये भी हमारी एक लड़ाई है।
हम्म
पर data लोकलाइज्ड की लड़ाई जो है ये बहुराज्य निगमों और दुनिया की जनता के बीच में है।
हम्म
इसीलिए data लोकलाइजेशन होनी चाहिए। तो पर इस लोकलाइजेशन के साथ साथ privacy लोगों की बरकरार रहनी चाहिए।
हम्म।
ये बहुराज्य निगमों पर भी डिमांड है और हिंदुस्तान की सरकार के खिलाफ भी हमारा वही डिमांड है।
तो यहाँ पे बहुत महत्वपूर्ण आपने बात कही कि आपकी बात से एक चीज़ निकल के आई कि सूचनाएँ बहुत महत्वपूर्ण है और उसका जिस तरह से विश्लेषण और संश्लेषण किया जाएगा उस तरह से उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो वैश्विक समुदाय में अगर हम देखें तो क्या जिस तरह से युद्ध होते थे गोली बारूद के सहारे या रॉकेट के सहारे या हम क्या क्या कहते तोप चला देते थे, आज के समय में अगर आर्थिक प्रतिबंध लगते हैं, वो ऐसे जगहों पे जिन देशों के पास बहुत ज़्यादा सूचनाएँ हैं हमारे बारे में, वो तो हमें उन देशों के ऊपर पूरी तरह से नियंत्रण करने लगेंगी जो सूचनाओं में बहुत पिछड़े हुए हैं, अविकसित देश हैं। ये भी एक गंभीर मसला उठता है यहाँ पे।
देखिए, ये अमेरिका बहुत पहले इस घोषणा को कर चुकी है कि साइबर स्पेस को भी, के ऊपर भी हमारी संपूर्ण नियंत्रण होनी चाहिए। तो इस वक्त एक ही देश इसका विरोध कर सकता है, चीन, जिन्होंने अपना वो जिसको कहते हैं ना firewall, great firewall of China कहते हैं, जिसके तहत उनका इंटरनेट को वो सुरक्षित कर चुके हैं।
हाँ, हाँ।
और दुनिया के सभी देश कमोवेश इस तरह से अमेरिका की साइबर डोमिनेशन के अंदर है। तो ये तो है ही जो आप कह रहे हैं।
हम्म, हम्म, हाँ, हाँ।
और साइबर वेपन्स की बात भी बहुत चर्चा हो चुकी है।
हम्म।
अमेरिका इस वक्त हमारे कोई भी खबर ले सकती है, हमारा नेटवर्क को कोलैप्स कर सकती है।
हाँ।
पर इस बात को हम इस वक्त छोड़ना चाहते हैं, हम इस बात पे फोकस करना चाहते हैं कि मीडिया नैरेटिव जो है, जो जिस तरह से बनती है, आज गूगल, फेसबुक, गूगल, यूट्यूब से लेकर सर्च इंजन और फेसबुक अब तो एक चर्चा के विषय तो है ही, तो उसके ज़रिए <clears throat> आज हमारे न कि मीडिया नैरेटिव्स को कंट्रोल किया जा सकता है, इलेक्शन को भी कंट्रोल किया जा सकता है।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और क्योंकि हम कैम्ब्रिज एनालिटिका की हम हमारे पास उदाहरण है, तो ये समझना चाहिए कि कैम्ब्रिज एनालिटिका जो कर सकती थी उस वक्त, तो इस वक्त वो बंद होने की नौबत उसमें है, वो जो कर सकती थी बहुत सारे कंपनियां कर सकती है, पर इससे सौ गुना गूगल और फेसबुक कर सकती है।
जैसे उदाहरण। हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
और ये आज के तारीख पे इनके इन्फ्लुएंस हमारे इलेक्शन में बहुत बड़े पैमान पैमाने पे पड़ रहा है और पड़ेगा। वो कम पार्टियों के पास जा रहे हैं और एज इन पार्टियों को कह रहे हैं हम आपको एक्सेस देंगे हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं उनको, तो हम उनको आप अगर बताओगे इतने पैसे अगर आप दोगे तो इस स्टेट पे इस डिस्ट्रिक्ट में ये एक्सेस हम आपको दे सकते हैं, असेंबली कंस्टिट्यूएंसी की के एक्सेस दे सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट दे सकते हैं, स्टेट दे सकते हैं, सर्वभारतीय स्तर पे दे सकते हैं। हमें इतना इतना पैसा चाहिए और ये पैसा भी स्लैब्स है और इस पे भी कितना पैसा देने से क्या एक्सेस मिलेगा वो भी है। तो ये पैसा जिसकी, तो इसके ज़रिए इलेक्शन भी उसकी ये संभावना निकल के आ रही है।
हम्म, हम्म। बदलेगा। हम्म।
और ये भी है कि इलेक्शन बॉन्ड के तहत आपने देखा है कि पिछले बार जितना पैसा, पिछले सालों में जितना पैसा इलेक्शन बॉन्ड में निकाले गए हैं वो पचानबे प्रतिशत वो पैसा बीजेपी के पास गया है।
हम्म। हम्म, हम्म। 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 हम्म हम्म।
तो सब पक्ष मिला के पाँच परसेंट है।
हम्म
तो इसका मतलब ये है कि बीजेपी इस तरह के इलेक्शन में खर्चा जितना कर सकती है कोई पार्टी नहीं कर सकती।
सही।
तो पैसा का खेल इन digital मोनोपोलीज के ज़रिए और भी बढ़ जाएगा। तो आप जो कह रहे थे कि data data की अहमियत यहाँ आता है कि data अगर इनके पास है तो चुनाव भी उससे निर्धारित हो सकती है और ये निर्धारण जिनके पास ज़्यादा पैसा होगा उन उनके तरफ़ जा सकती है, रुझान उस तरह जा सकती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
ये देश की जनवाद के लिए भी एक बहुत बड़ा खतरा है। तो मेरा यही कहना है कि ये सब चीज़ें डिस्कस होनी चाहिए देश के अंदर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, बट क्लब ऑफ़ रिच से अगर इस अनाउंसमेंट आती है तो इसको शक की निगाह से देखी जानी चाहिए।
हम्म हम्म। ये थी data लोकलाइजेशन और ये data ई कॉमर्स को लेकर के बात। प्रबीर सर के ही एक लेख में एक पंक्ति है कि ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान लहरों पर नियंत्रण हुआ करता था, इस वजह से उसने पूरी की पूरी दुनिया पर नियंत्रण कर लिया। और आज के समय में जिसका इंफॉर्मेशन पर नियंत्रण है, digital मीडिया में जो मोनोपोली बना लेता है, वो पूरी दुनिया को बदल सकता है, लोकतंत्र के ढांचे को बदल सकता है। जूझिए, जटिल सवाल हैं, हम आपका साथ देते रहेंगे। न्यूज़ क्लिक देखते रहिए। शुक्रिया।